प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वर्ष 2022 की विभिन सफलताओं ने भारत को दुनिया में एक विशेश स्थान दिलाया है। आगाश्वाणी के माध्यम से मन की बात कारेकरम में आज उन्होंने लोगों के साथ अपने विचार साजा करते हुए कहा कि वर्ष 2022 में भारत को दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थवेवस्था का दर्जा मिला और देश ने 220 करोड कोविड टीके लगाने का रिकॉर्ड भी पार किया। एक विशे स्थान बनाया है। 2022 याने भारत द्वारा दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थवेवस्था का मुकाम हांसिल करना हुआ। 2022 यानी भारत द्वारा 220 करोड वेक्षिन का अब विश्वस्नी आंकड़ा पार करने का रिकॉर्ड 2022 याने भारत द्वारा निर्यात का 400 बिलियन डॉलर का जादू याकड़ा भार कर जाना। 2022 यानी देश के जन जन द्वारा आत्मन निर्भर भारत के संकल्प को अपनाना जी कर दिखाना। 2022 यानी भारत के पहले स्वदेशी एरक्राप केरियर आइनेस विक्रांत का स्वागत। 2022 यानी स्पेस, ड्रोन और डिफेंस सेक्टर में भारत का पर्चम, 2022 यानी हर क्षेत्र में भारत का दमखम, खेल के मैदान में भी जाहे कॉमन वेल्थ गेम्स हो या हमारी मैला होकी टीम की जीत, हमारी युवाओं ने जबर्जस्त सामर्थ जिखाया। प्रधार मंत्री ने राष्ट मंडल खेलों में देश के प्रदर्शन और महीला होकी टीम की विजय की चर्चा भी की। उन्होंने कहा कि देश ने इस वर्ष अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये हैं और देश अमरित काल में प्रवेश कर गया है। प्रधार मंत्री ने कहा कि एक भारत शिख भावना भी इसी वर्ष मजबूत हुई। कई माइनों में बहुत ही प्रेरक रहा अध्भूत रहा। इस साल भारत ने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये और इसी वर्ष अमरित काल का प्रारंब हुआ। इन सब के साथ ही साल 2022 एक और कारण से हमेशा याद किया जाएगा। ये हैं एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना का विस्तार। देश के लोगों ने एकता और एक जुड़ता को सेलिबरेट करने के लिए भी कई अध्भूत आयोजन की। गुजरात के माधुपूर मेला हो जहां रुक्मनी विभां और भगवान क्रश्ट के पुर्वत्तर से समंदों को सेलिबरेट किया जाता है। या फिर काशी तमिल संगमम हो इन परवों में भी एकता के कई रंग दिखे। प्रधान दिनी कहा कि इस वर्ष भारत को G20 समुख किया इथक्षता की जिम्मेबारी भी मिली है और 2023 में G20 का उत्सा हमें नई उंचाईों पर ले जाना है और इस जन आंदूलन का रूप देने की जरूरत है।